आपका स्वागत है StudyClick पर और शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
Rh factor क्यों इम्पोर्टेंट है, इससे रिलेटेड एक बहुत ही फैटल कंडीशन है, डिजीज़ है, डिजीज़ बेबी से रिलेटेड है, जिसको हम यहाँ पे समझ लेते हैं। और जब हम बात RH की करते हैं तो कॉमनली RHD की बात करते हैं, और यही जो RHD है इसी को पॉजिटिव या निगेटिव सफिक्स के रूप में हम ABO system से जोड़ लेते हैं। जैसे हम कहते हैं ए पॉजिटिव का मतलब क्या है, इसके पास ई एंटीजन है, साथ ही साथ RHD antigen है। अगर किसी इंसान का ए निगेटिव ब्लड ग्रुप है तो इसका मतलब है कि इसके पास केवल ई एंटीजन है और जो RHD antigen है ये नहीं है। चाहे Rh group हो, Rh factor हो, RH antigen हो, RH positive, RH negative, ये सब इसी RHD antigen से रिलेटेड है। एक्चुअली एक डिजीज है जिसको कहा जाता है Erythroblastosis Fetalis या hemolytic disease of newborn. ये क्या होता है इसको हम समझते हैं। मान लीजिए फादर RH positive है और माँ RH negative है, कोई भी ब्लड ग्रुप हो, लेकिन मान लीजिए फादर RH positive है और माँ और मदर जो है वो RH negative है। तो जो पहला प्रेगनेंसी होता है उसमें क्या होगा कि अगर बेबी का ब्लड ग्रुप RH positive है तो क्या होगा, पहले प्रेगनेंसी में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान जो ये दो ब्लड ग्रुप है, मदर का ब्लड ग्रुप और बच्चे का, चाइल्ड का ब्लड ग्रुप, फीटस का ब्लड ग्रुप, ये वेल सेपरेटेड होता है प्लेसेंटा से, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन जब डिलीवरी होती है तो वहाँ पे चांस होता है कि कुछ ब्लड सेल्स जो बच्चे के हैं वो माँ के ब्लड स्ट्रीम में मिल सकते हैं। तो क्या होगा, जब फर्स्ट डिलीवरी हो जाएगी ये बच्चा नॉर्मल रहेगा, लेकिन माँ के शरीर में जो बच्चे का जो RH positive blood enter किया था थोड़ा बहुत, उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज बन जाता है और ये एंटीबॉडीज स्टेबल रहता है। अगेन जब यही मदर फिर प्रेग्नेंट होती है सेकेंड टाइम और उस बच्चे का भी ब्लड ग्रुप RH positive हो, तब यह बहुत ही खतरनाक है। इस समय क्या होता है, इस समय ये जो एंटीबॉडी बने थे वो प्लेसेंटा के थ्रू बच्चे के शरीर के अंदर इंटर करेंगे, मतलब फीटस के सर्कुलेशन में ये एंटीबॉडी इंटर करेंगे। जब ये एंटीबॉडी यहाँ आएंगे तो ये RH antigen से बाइंड करेंगे और उसके RBC को, मतलब फीटस के RBC को डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो क्या होगा कि सीवियर एनीमिया कंडीशन या जॉन्डिस हो जाएगा और ये फैटल हो जाता है।
मतलब दूसरा जो ये प्रेगनेंसी का चाइल्ड है, फीटस है, ये डेड कर जाता है इसकी वजह से। मतलब माँ के शरीर में जो एंटीबॉडी बना होता है वो फीटस को किल कर देता है। लेकिन इस कंडीशन को प्रिवेंट किया जा सकता है। वो कैसे? जब पहली डिलीवरी होती है उसी समय इमीडिएटली विद इन 24 our अगर मदर को आफ्टर डिलीवरी अगर मदर को एंटी RH antibody का शॉट दे दिया जाए तो ये एंटीबॉडी नहीं बनेंगी और नेक्स्ट प्रेगनेंसी में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक एग्जाम्पल है जैसे रोगम, इसे यूज किया जाता है इस कंडीशन से बचने के लिए, मतलब erythroblastosis Fetalis जो है इससे बचने के लिए रोगम का यूज किया जाता है। रोगम क्या है? यह एंटी RH antibody है।
लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें StudyClick को। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।